नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका Gyan Ganga Ayurveda classes में। Myself Dr Anil Patel. आज हम लोग fertilization के बारे में बात करेंगे। जैसा कि देखते हैं कि जब हम लोगों ने गैमेटोजेनेसिस की बात किया तो वहाँ पर जो है स्पर्मेटोजेनेसिस और ऊजेनेसिस के बारे में बात किया। स्पर्मेटोजेनेसिस से हम लोग को कहीं ना कहीं spermatozoa की फॉर्मेशन किया और ऊजेनेसिस से कहीं ना कहीं ovum का निर्माण होता है। जब ये spermatozoa अर्थात sperm और ovum ये जो है एंट्री करते हैं फैलोपियन ट्यूब में और वहाँ पर फर्टिलाइज होते हैं तो उसको हम बोलते हैं fertilization. तो सिंपली fertilization कहते किसे हैं? Fusion of male and female gamete in the ampulla region. Fusion of male and female gamete अर्थात fusion of spermatozoa and ovum is called fertilization. लेकिन हो कहाँ रहा है ये? एक तरह से फैलोपियन ट्यूब में। तो आइए देखते हैं कि पहले हम लोग इन जनरल देखते हैं कि कौन-कौन सी रचनाएं होती हैं जो कि fertilization से पहले जानना चाहिए। तो देखते हैं यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर है पूरा पूरा ये यूट्रस है। यूट्रस का जो ये पार्ट, ये पार्ट यूट्रस होता है। यूट्रस के ये वाला पार्ट जो होता है सर्विक्स होता है और सर्विक्स से अटैच क्या होता है? वेजाइना होता है, जिससे ये कहीं कहीं इंटरकोर्स की प्रक्रिया होती है। तो आइए देखते हैं कि ये पर्टिकुलर पार्ट इसी से अटैच जो यूट्राइन कैविटी से ही अटैच होता है फैलोपियन ट्यूब। और फैलोपियन ट्यूब के कई पार्ट होते हैं, चार पार्ट होते हैं, जिसमें लास्ट पार्ट होता है फिम्ब्री वाला पार्ट, जहाँ से ovum रिसीव होता है या जो ओवुलेशन होता है ये एक तरह से ovum या oocyte इसी से एंट्री करते हैं। तो देखते हैं कि जो sperm होता है या spermatozoa कहीं ना कहीं इस वेजाइना के थ्रू एंट्री करता है, आगे की तरफ बढ़ता है, साथ ही साथ ये फैलोपियन ट्यूब में आगे बढ़ जाता है। साथ ही साथ जो यहाँ पर ओवरी साइड में होती है, ओवरी जो होती है यहाँ पर जब उसका ओवुलेशन होता है अर्थात लगभग जो मिड जो मेंस्ट्रुअल साइकिल का फेज होता है अर्थात फोर्टीन डेज के आसपास यहाँ ओवुलेशन होगा। ओवुलेशन होने के बाद ये यहाँ पर आएगा और यहाँ पर ये एक तरह से इसमें एंट्री कर जाता है और जहाँ पर sperm और ovum मिलते हैं यहाँ fertilization की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। तो ये fertilization प्रक्रिया होने के बाद नेक्स्ट डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है और नेक्स्ट डेवलपमेंट मतलब यहाँ पर fertilization होने के बाद ये रिटर्न ये जो फर्टिलाइज ovum है ये जाइगोट के रूप में ये इधर की तरफ आएगा यूट्राइन कैविटी में। तो हम लोगों ने इसके इससे पहले बात किया था। तो आइए देखते हैं कि यहाँ पर जो मेल गैमेट की बात करते हैं अर्थात semen के रूप में, अर्थात यहाँ जो semen है तो semen कहीं ना कहीं semen में क्या-क्या पार्ट होते हैं, तो semen में दो स्ट्रक्चर्स होते हैं, एक तो sperm होता है और एक कुछ फ्लूइड पार्ट होते हैं, और एक sperm होता है एक seminal fluid होते हैं। तो seminal fluid का मतलब कौन-कौन से पार्ट होते हैं, उस फ्लूइड में अदर स्ट्रक्चर्स भी होते हैं। sperm का जो फॉर्मेशन होता है वो तो टेस्टिस के कहीं ना कहीं सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से होता है मेल के केस में, जबकि जो seminal fluid होते हैं मेल के कुछ ग्लैंड्स होते हैं, that is seminal vesicle, prostate and bulbourethral gland के थ्रू कहीं ना कहीं seminal fluid का फॉर्मेशन होता है। उस seminal fluid में देखेंगे कौन-कौन से स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि न्यूट्र इस तरह से spermatozoa जो होता है semen में उसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं, उसको हेल्प प्रोवाइड करते हैं, उसको जीवित रखते हैं, एक तरह से फेवरेबल एक तरह से कंडीशंस प्रोवाइड करते हैं। तो देखते हैं sperm semen में एक तो sperm होता है, लगभग इसकी मात्रा फाइव टू टेन परसेंट ही होती है और seminal fluid की मात्रा जो होती है nine, ninety two ninety five percent होती है। इससे पहले हम लोगों ने पढ़ा था। तो यहाँ पर देखेंगे sperm के अलावा कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर semen में क्या होता है, फ्रक्टोज होता है, फ्रक्टोज प्लस सिट्रेट होता है, फ्रक्टोज प्लस साइट्रेट होता है, जो कि sperm के या spermatozoa के न्यूट्रिशन के लिए आवश्यक होता है। उसके साथ साथ देखें कुछ फाइब-, फाइब्रिनोजन होते हैं। फाइब्रिनोजन का क्या काम है, ये कहीं ना कहीं ये जो क्लॉटिंग एंड अटैचमेंट का काम करता है। तो जैसे ही ये, अ, spermatozoa semen इसमें रिलीज होता है, sperm का जो बंडल्स होता है, जो sperm एक साथ इस, अ, कहीं ना कहीं वेजाइना में पड़े रहते हैं और इसको क्या करता है, क्लॉट किए रहता है, अर्थात पकड़े रहता है, उसको थिक, थिक इन्वायरमेंट प्रोवाइड करता है, साथ ही साथ उसको अटैच किए रहता है जिससे कि वेजाइना के बाहर ना आ सके। तो ये काम है आपका फाइब्रिनोजन का। तो फाइब्रिनोजन का काम है कि क्लॉटिंग एंड अटैचमेंट, इसका हम लोग डिटेल भी आगे पढ़ेंगे। उसके बाद देखेंगे कि इसी जो, अ, स्प-, semen में जो है फ्लूइड में प्रोस्टाग्लैंडिन कुछ होते हैं। प्रोस्टाग्लैंडिन का काम है यूट्रस को कंट्रैक्शन प्रोवाइड करना। तो जैसे ही ये sperm जो होते हैं आगे की तरफ यूट्राइन कैविटी में एंट्री करते हैं, तो यूट्राइन कैविटी क्या होता है, उसमें कंट्रैक्शन प्रोवाइड होता है। तो कंट्रैक्शन होने की वजह से क्या होगा, कंट्रैक्शन होने की वजह से sperm और तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। जब ये इसमें कंट्रैक्शन होगा तो sperm और तेज़ी से ये अपने टारगेट की तरफ आगे बढ़ेंगे। तो ये है आपका प्रोस्टाग्लैंडिन का काम। फिर साथ ही साथ कुछ म्यूकस होता है, म्यूकस की वजह से क्या होता है, उसका जो मूवमेंट होता है sperm का, ये जो होता है ये एक तरह से लुब्रिकेशन का काम करती है, उस जिससे कि इजीली उनका मूवमेंट होता रहे। और साथ ही साथ कुछ बफर्स होते हैं, बफर्स क्या करते हैं, पीएच बैलेंस करते हैं। तो बफर के लिए देखते हैं कि जो वेजाइना का पीएच होता है, वेजाइना का पीएच होता है एसिडिक होता है। एसिडिक क्यों होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होता है कि यहाँ पर एक बैक्टीरिया होती है डोडरलिन बैक्टीरिया। जो बैक्टीरिया होती है वेजाइना रीजन में डोडरलिन बैक्टीरिया होती है, जबकि जो sperm इजैकुलेट हो रहा है यहाँ पर इसका पीएच स्लाइटली एल्कलाइन होता है। तो कहीं ना कहीं ये जो कुछ स्ट्रक्चर जो seminal fluid में होते हैं जो पीएच बैलेंस करने के लिए, अर्थात स्लाइटली जो semen का जो पीएच होता है स्लाइटली एल्कलाइन होता है, जबकि वजाइना का जो पीएच होता है स्लाइटली एसिडिक होता है। तो स्लाइटली एसिडिक या स्लाइटली एल्कलाइन दोनों ही न्यूट्रलाइज हो जाते हैं, अर्थात बफर मेंटेन रहता है, अर्थात पीएच मेंटेन रहता है। तो यहाँ पर इस तरह से हम लोगों ने देखा। तो अब देखते हैं, आइए शुरू करते हैं कि यहाँ पर मान लीजिए जो semen इजेकुलेट हुआ, semen यहाँ कहीं ना कहीं इंटरकोर्स हुआ, इंटरकोर्स होने के बाद जो semen होता है पर इजेकुलेशन, एक बार के इंटरकोर्स में जो semen की मात्रा होती है, वॉल्यूम होता है टू टू फाइव एम एल होता है। तो हम लोग नॉर्मल जो वॉल्यूम कहते हैं semen का, एक इजेकुलेशन में, पर इजेकुलेशन में टू टू फाइव एम एल होता है। उस two to five M L semen में जो नंबर ऑफ जो एक तरह से sperm होते हैं पर एम एल sperm में, पर एम एल sperm में जो सी एक तरह से पर एम एल sperm में जो है, पर एम एल semen में sperm में नंबर ऑफ sperm कितने होते हैं, तो नंबर ऑफ sperm देखा जाता है सिक्सटी टू वन ट्वेंटी होता है, सिक्सटी टू वन ट्वेंटी होता है। तब इसको हम लोग हम लोग टू टू फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो two sixty to one twenty हो जाएगा, लगभग टू हंड्रेड के आसपास हो जाएगा। फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर हंड्रेड या फाइव हंड्रेड, लगभग दो दो सौ से पाँच सौ मिलियन sperm होती हैं टू टू फाइव एम एल के sperm में। तो two to five M L के sperm में या semen में लगभग दो सौ से चार सौ या पाँच सौ मिलियन sperm होते हैं। तो इतनी मात्रा में ये sperm यहाँ पर एंट्री करते हैं। एंट्री जब करते हैं तो क्या होता है कि इस वेजाइना में क्या होता है कि ये जो यहाँ पर एक फाइब्रिनोजन होता है जो क्लॉटिंग और अटैच करता था, जो फाइब्रिनोजन होता है इस semen के साथ साथ इसको क्या करता है, इसको बांधे रखता है, अर्थात ठीक इन्वायरमेंट प्रोवाइड करता है जिससे कि ये वजाइना से बाहर ना निकले। जैसे ही ये 20 मिनट तक ये प्रक्रिया बनी रहती है, 20 मिनट तक विशेष इसका मूवमेंट नहीं होता है। 20 से 25 मिनट बाद क्या होता है कि ये धीरे धीरे कहीं ना कहीं ये सर्विक्स होते ही यूट्रस में एंट्री करते हैं। जैसे ही यूट्रस में एंट्री करते हैं तो यूट्रस में एंट्री करने से पहले इनका जो ये क्लॉटिंग और अटैचमेंट था ये डिटैच हो जाते हैं, अर्थात क्लॉटिंग प्रक्रिया खत्म हो जाती है यहाँ पर, क्योंकि प्रोटियोलाइटिक एंजाइम यहाँ पर आ, कुछ सिक्रीट होते हैं, प्रोटियोलाइटिक एंजाइम होते हैं जो एक्शन होता है, फिर ये धीरे धीरे डाइल्यूट होते हैं, डाइल्यूट होने की वजह से ये इनका मूवमेंट स्टार्ट होता है और ये कहीं ना कहीं यूट्रस में एंट्री करते हैं। जैसे ही sperm यूट्रस में एंट्री करेंगे, यूट्रस में एंट्री करेंगे तो यहाँ पर प्रोस्टाग्लैंडिन जो होता है semen में, semen के साथ साथ जो sperm के साथ साथ प्रोस्टाग्लैंडिन भी साथ में जाता है और इसमें क्या करता है कि ये यूट्रा यूट्रस की जो वाल होती है मायोमेट्रियम, ये जो मायोमेट्रियम वाल है, ये मायोमेट्रियम वाल है उसमें कंट्रैक्शन प्रोवाइड करता है। कंट्रैक्शन प्रोवाइड होने से, कंट्रैक्शन प्रोवाइड होने से क्या होगा कि यहाँ पर जो मूवमेंट होगा sperm का वो तेज़ी से होने लगेगा, sperm का मूवमेंट तेज़ी से होने लगेगा। और ये sperm जो होते हैं यहाँ से होते हुए कहीं ना कहीं यूट्राइन कैविटी से होते हुए फैलोपियन ट्यूब में एंट्री करते हैं और फैलोपियन ट्यूब में नंबर ऑफ जो sperm होते हैं वो कई थाउजेंड्स होते हैं, कई हज़ार होते हैं। तो इस तरह से हम लोग देखते हैं कि फैलोपियन ट्यूब में ये sperm एंट्री कर गए हैं। इस एंट्री करने के बाद क्या होता है कि यहाँ से जो होता है ओवरी से इसी साथ अगर साथ, साथ ही साथ अगर ओवरी से कहीं ना कहीं ओवेरियन साइकिल चलती है और यहाँ पर जो है ओवुलेशन की प्रक्रिया हो रही है। ओवुलेशन के बाद जब यहाँ पर देखते हैं कि फ्लूइड जो होता है एक तरह से मैच्योर ग्राफियन फॉलिकल जो होता है उसमें जो स्पेस होता है, फॉलिकुलर जो कैविटी होती है, स्पेस होता है, उसमें फ्लूइड भरे होते हैं जो कि ग्रेनुलोसा सेल्स के द्वारा हो, सिक्रीट होते हैं। और ये जो ovum होता है फ्लूइड के साथ ये एक तरह से बहाव के साथ इसकी तरफ इधर बढ़ता है। जैसे ही यहाँ पर कुछ ओपनिंग्स होते हैं इस फिम्ब्री वाले रीजन में फैलोपियन ट्यूब के एंट्री होने के बाद यहाँ पर क्या होता है कि एंट्री हो गया, फिर देखेंगे जो फैलोपियन ट्यूब होता है उसके अंदर सीलिया होती है, वो हमेशा मूव करती रहती है, सीलिया हमेशा बीट करती रहती है। इसका जो जो मूवमेंट होता है वो इनवर्ड होता है। इसका मूवमेंट हमेशा इनवर्ड होगा। इनवर्ड होने की वजह से जो ये एक तरह से ovum है या ऊसाइट है वो एंट्री करेगा टूवर्ड्स द फैलोपियन ट्यूब अर्थात यूट्राइन कैविटी की तरफ, कैविटी की तरफ। तो बीच में ही मुलाकात हो जाती है यहाँ पर spermatozoa से। spermatozoa से मुलाकात होने के बाद क्या होता है, यहाँ पर fertilization की प्रक्रिया शुरू होती है। फर्टिलाइज हो जाता है। फर्टिलाइज होने के बाद कहीं ना कहीं ये जाइगोट बनता है। जाइगोट जैसे ही फॉर्म होगा तुरंत यहाँ पर क्लीवेज की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। क्लीवेज स्टार्ट होता है, साथ ही साथ इसका movement toward the uterine cavity में होता है, ये आगे फर्दर डेवलपमेंट आगे की तरफ होता है। हम लोग को यहीं का पार्ट पढ़ना है। तो आइए अब देखते हैं कि कितना इसके जो fertilization में दो पॉइंट हैं, दो फैक्टर है। एक तो मेल गैमेट है, दूसरा फीमेल गैमेट है। मेल गैमेट में हम लोगों ने देखा कि sperm और spermatozoa है, फीमेल गैमेट में ovum है। तो आइए देखते हैं एक एक करके इन लोग को, दोनों को। तो यहाँ देख रहे होंगे कि ये spermatozoa है, ये एक सिंगल spermatozoa है, जहाँ पर इसका आउटर मोस्ट कवरिंग क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। आउटर मोस्ट कवरिंग क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। और उसके जस्ट नीचे देख रहे होंगे कि यहाँ एक्रोसोम होता है। एक्रोसोम अर्थात कैप के रूप में होता है, न्यूक्लियस के जस्ट एबव जो होता है ये एक्रोसोम होता है। एक्रोसोम का जो ये लेयर होता है जो बाहर की तरफ है, that is called outer acrosome somal membrane. तो ये जो होता है एक आउटर एक्रोसोमल मेम्ब्रेन के रूप में जाना जाता है। तो सबसे आउटर एक्रोसोमल मेम्ब्रेन और जो न्यूक्लियस के साइड में एक्रोसोम का मेम्ब्रेन होता है that is called inner acrosomal membrane. इन दोनों मेम्ब्रेन का इंपॉर्टेंट है, हम लोग इसको वन बाई वन देखेंगे कि कहाँ पर किसका अटैचमेंट कब होता है। तो देखेंगे ये एक्रोसोमल, एक्रोसोमल मेम्ब्रेन में क्या होता है कि यहाँ हाइलुरोनिडेज एंजाइम होता है। एक्रोसोमल, एक्रोसोमल या एक्रोसोम में हाइलुरोनिडेज एंजाइम होता है और कुछ प्रोटियोलाइटिक एंजाइम्स भी होते या होते हैं। फिर इसका जो जिस तरह से fertilization में यूज है इसको आगे देखेंगे। तो यहाँ पर हम लोगों ने इसके बारे में देख लिया, ये पर्टिकुलर इसका हेड वाला पार्ट है, यहाँ नेक होता है। फिर देखेंगे मिडिल पीस में, मिडिल पीस में माइटोकॉन्ड्रिया होता है। माइटोकॉन्ड्रिया में जो एटीपी का जनरेट होता है उससे एनर्जी प्रोवाइड होती है, एनर्जी की वजह से ही ये सर्वाइव करता है, अपना मूवमेंट करता रहता है। बाकी ये टेल रीजन है जिसको हम फ्लैजिला भी बोलते हैं, जिसकी वजह से इसका मूवमेंट होता है। तो ये कहीं ना कहीं एक हेल्दी sperm या spermatozoa का हम लोगों ने स्ट्रक्चर्स बताया है, या नॉर्मल spermatozoa का स्ट्रक्चर यही होता है। आइए देखते हैं, हम लोगों ने इन जनरल spermatozoa का स्ट्रक्चर देख लिया। अब जो दूसरा जो गैमेट है फीमेल गैमेट, उसके बारे में देखेंगे। तो ये है कहीं ना कहीं ऊसाइट या ovum. ऊसाइट या ovum जो ओवुलेशन के समय या ओवुलेट होता है या ओवुलेट होता है ओवेरियन साइकिल के थ्रू। तो ओवेरियन साइकिल के थ्रू जिसका ओवुलेशन होता है एग का, उसका स्ट्रक्चर देखेंगे तो उसके जो सबसे सेंटर में क्या होता है, कहीं ना कहीं क्रोमोसोम होते हैं, न्यूक्लियस होता है। एग का न्यूक्लियस यहाँ पड़ा रहता है।
और देखेंगे उसका जो कवरिंग होता है, न्यूक्लियस का कवरिंग को क्या कहते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो न्यूक्लियस के कवरिंग को हम लोगों ने प्लाज्मा मेम्ब्रेन नाम दिया और उसके न्यूक्लियस के प्लाज्मा मेम्ब्रेन के चारों तरफ रेड कलर की जो लाइनिंग है देख रहे होंगे, जोना पेलुसिडा होता है, जोना पेलुसिडा होता है। अर्थात प्लाज्मा मेम्ब्रेन के आउटर साइड में क्या होता है, जोना पेलुसिडा होता है। उस जोना पेलुसिडा पर कुछ प्रोटीन्स होते हैं, रिसेप्टर प्रोटीन्स होते हैं। तो यहाँ पर एक प्रोटीन है zona Z P three, zona pellucida third protein. यहाँ पर एक प्रोटीन है zona pellucida third protein, very very important protein है, जोना पेलुसिडा थर्ड प्रोटीन होता है, जो कि पर्टिकुलर प्रोटीन का काम है कि पर्टिकुलर रिसेप्टर, अर्थात ये प्रोटीन क्या है, रिसेप्टर है, रिसेप्टर है, ये मैच करेगा पर्टिकुलर sperm के पर्टिकुलर प्रोटीन साथ मैच करेगा और जिसके साथ, जिस पर्टिकुलर sperm के साथ मैच करेगा उसी को ये अटैच करेगा, सभी sperm को अटैच नहीं करेगा। तो वेट करता है कि जिसके साथ, जैसे कहते हैं लॉक एंड की मॉडल होता है, तो एंजाइम में हम लोग ने लॉक एंड की मॉडल पढ़ते हैं। तो यहाँ पर एक तरह से ये एक तरह से लॉक है, यहाँ पर की, यहाँ पर जो जिसमें फिट होगा उसी से खुलेगा। तो यहाँ पर यह जोना पेलुसिडा थर्ड प्रोटीन। इसके बाहर देख रहे होंगे, जोना पेलु, जोना पेलुसिडा के बाहर देख रहे होंगे, यहाँ पर कुछ सेल्स होते हैं, that is called follicle cells, that is called follicle cells या फॉलिकुलर सेल्स होते हैं। और फॉलिकुलर जो आपस में फॉलिकुलर सेल्स को कनेक्ट करने के लिए क्या होता है, हाइलुरोनिक एसिड होता है। तो यहाँ देख रहे होंगे कि ये सेल्स होते हैं फॉलिकल सेल्स, और इन दो फॉलिकल सेल्स या कई फॉलिकल सेल्स को आपस में अटैच कौन किया है, बीच बीच में क्या स्ट्रक्चर्स है, इसको बोलते हैं हाइलुरोनिक एसिड। हाइलुरोनिक एसिड की वजह से ये कहीं ना कहीं फॉलिकल सेल्स आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, और ये पूरा जो एक तरह से फॉलिकल सेल्स और हाइलुरोनिक एसिड दोनों मिलके क्या कहलाता है, कुमुलस मैट्रिक्स। कुमुलस मैट्रिक्स क्या है, फॉलिकल सेल्स और हाइलुरोनिक एसिड के मिलने से बनता है। तो कुमुलस जो मैट्रिक्स होता है एक तरह से एक्स्ट्रा बैरियर का काम करता है इसका प्रोटेक्शन में, अर्थात जो ये एक तरह से oocyte है या ovum है, इसका न्यूक्लियस है, इसको प्रोटेक्ट करता है। तो एक तरह से इसके साथ इसके लिए एक्स्ट्रा बैरियर का काम कर रहा है। तो कहीं ना कहीं इसको इस तरह से देखते हैं। आइए देखते हैं कि हम लोगों ने मेल गैमेट अर्थात spermatozoa के बारे में देखा, फीमेल गैमेट अर्थात ovum अर्थात oocyte के बारे में देखा। अब देखते हैं कि यहाँ पर जो इसी रूप में इसका fertilization नहीं होता है, इसमें कहीं ना कहीं जो sperm मैच्योर, मैच्योर होता है तो sperm का फॉर्मेशन हम लोग देखते हैं टेस्टिस के सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में होता है। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में होने के बाद वो एपिडिडाइमिस में जाता है। एपिडिडाइमिस में जाने के बाद वहाँ पर उसका मैचुरेशन स्टार्ट होता है। मैचुरेशन के बाद, मैचुरेशन के बाद कहीं ना कहीं एक प्रोसेस होता है कैपेसिटेशन। कैपेसिटेशन की प्रक्रिया कहीं ना कहीं तब होती है जब उसको कैपेसिटेशन का, कैपेसिटेशन का मतलब समझ लीजिए। कैपेसिटेशन का मतलब कि हाईली एक्टिव क्रोमोसोम, कैपेसिटेशन का मतलब हाईली एक्टिव क्रोमोसोम्स। अब वो क्रोमोसोम्स रेडी है फर्टिलाइज करने के लिए जो भी बैरियर्स आएंगे उसके रास्ते में, जितने भी बैरियर्स आएंगे, ये चाहे आप क्यूमुलस मैट्रिक्स कर ले, चाहे जोना पेलुसिडा, सबको ब्लॉक करके अंदर की तरफ जाता है। तो कहीं ना कहीं देखेंगे कैपेसिटेशन कहते किसे हैं, तो कैपेसिटेशन में होता क्या है कि जो पर्टिकुलर sperm का जो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, उस प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे कहीं ना कहीं कुछ कोलेस्ट्रॉल के पार्टिकल्स होते हैं, कुछ प्रोटीन के पार्टिकल होते हैं। ये जो कोलेस्ट्रॉल के पार्टिकल और प्रोटीन के पार्टिकल इसके सरफेस पे जो होते हैं, ये जैसे ही sperm इसमें एंट्री करता है, इसके आउटर मोस्ट लेयर पर कोलेस्ट्रॉल पार्टिकल और, अ, प्रोटीन के पार्टिकल होते हैं, एक तरह से इसको प्रोटेक्ट करते हैं। ये पूरे पूरे स्ट्रक्चर्स को, प्लाज्मा मेम्ब्रेन को प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं। तो इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन को प्रोटेक्ट करने का काम कौन करता है? ये आप लोग, आप लोग का कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल और प्रोटीन के पार्टिकल करते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि जो ये, अ, जब इसमें एंट्री करता है sperm, तो कहीं ना कहीं जितने भी यहाँ पर बैरियर होते हैं उसको ये इससे हेल्प करता है, जिससे कि इजीली ये आगे की तरफ बढ़े और कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर कोई प्रॉब्लम ना हो या कोई डैमेज ना हो। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन को भी सुरक्षित रखना होता है, क्योंकि उसको एग तक पहुंचना होता है, अर्थात एग तक पहुंचना होता है इस पूरे पूरे प्लाज्मा मेम्ब्रेन अर्थात पूरे पूरे ये sperm को। तो जब ये पर्टिकुलर जो sperm है ये with cholesterol particle and protein particle के साथ इसके प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे होता है, जैसे ही फैलोपियन ट्यूब में आता है, फैलोपियन ट्यूब में आने के बाद एम्पुला रीजन के आसपास आएगा, जैसे ही वहाँ पर क्या होगा कि ये कोलेस्ट्रॉल पार्टिकल का अब काम खत्म हो गया, क्योंकि इसका काम था यहाँ से लेकर यहाँ तक ले आना, अर्थात सुरक्षित इसके प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ साथ इसको पूरा पूरा स्ट्रक्चर्स को सुरक्षित यहाँ तक पहुँचाना था, उसका काम खत्म हो जाता है। जैसे ही यहाँ पर कोलेस्ट्रॉल जो पार्टिकल्स होते हैं रिमूव होते हैं, साथ ही साथ कुछ प्रोटीन पार्टिकल्स भी रिमूव होते हैं, साथ ही साथ जो प्रोटीन पार्टिकल अभी कवर्ड थे अब क्या हो जाएंगे, एक्सपोज्ड हो गए। अब यहाँ पर क्या होगा, कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल पार्टिकल रिमूव हो गए और कोलेस्ट्रॉल पार्टिकल रिमूव होने के साथ साथ जो कुछ प्रोटीन पार्टिकल है अब एक्सपोज हो जाएंगे। ये प्रोटीन जो प्रोटीन पार्टिकल होते हैं ये रिसेप्टर का काम करते हैं। ये एक तरह से जो, जो जोना पेलुसिडा थर्ड प्रोटीन या जो, जो भी समथिंग जो रिसेप्टर प्रोटीन है एक तरह से उसके साथ मैच खाते हैं। तो इसका मतलब कि कैपेसिटेशन का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर जो कोलेस्ट्रॉल पार्टिकल्स था वो रिमूव हो गया, साथ ही साथ जो प्रोटीन पार्टिकल्स थे वो एक्सपोज हो गए, मीन्स अब ये रेडी हैं मैच खाने के लिए, अर्थात उसको साथ फिट होने के लिए जो कुछ प्रोटीन होते हैं उस एग सेल पे। तो ये इसको बोलते हैं, पूरी पूरी प्रक्रिया को कैपेसिटेशन बोलते हैं। कैपेसिटेशन की प्रक्रिया कहाँ होती है, फैलोपियन ट्यूब में होती है। और कैपेसिटेशन का मतलब होता है कि sperm हाईली एक्टिव है। तो यहाँ देखते हैं कि ये चीज़ें कैपेसिटेशन हो गया। जैसे ही कैपेसिटेशन होने के बाद sperm जो होता है बिल्कुल जो क्यूमुलस मैट्रिक्स के चारों तरफ बिल्कुल इसके पास आता है। तो क्यूमुलस मैट्रिक्स के पास आने पर होता क्या है कि इस जो भी इस पर्टिकुलर, अ, जो एक्रोसोम होता है, एक्रोसोम से कुछ, अ, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम सिक्रेट होते हैं। तो एक्रोसोम से हाइड्रोलाइटिक एंजाइम हाइलुरोनिक हाइलुरोनिडेज, हाइड्रोलिटिक एंजाइम जो सिक्रीट होते हैं उसका नाम है हाइलुरोनिडेज सिक्रीट होता है। हाइलुरोनिडेज क्या करता है कि इसको ब्रेक डाउन करता है। ये जो हाइलुरोनिक एसिड को एक तरह से लिसिस का काम करता है, ब्रेक डाउन का काम था। जो हाइलुरोनिक एसिड जो ब्रेक एक तरह से कनेक्ट किए रहता था इसको ब्रेक डाउन करता है और ब्रेक डाउन करता है तो यहाँ पर देखेंगे रास्ता खाली हो गया। जैसे ही ये हाइलुरोनिडेज सिक्रीट होता है यहाँ पर हाइलुरोनिक एसिड को डिसॉल्व कर देता है, अर्थात यहाँ पर यहाँ पर रास्ता खाली हो गया। रास्ता खाली हो गया तो यहाँ पर जो सरफेस पे प्रोटीन था, सरफेस जो प्रोटीन था ये अब यहाँ पर एक तरह से जोना पेलुसिडा थर्ड प्रोटीन के साथ मैच खा जाएगा। तो यहाँ पर मैच खाता है तो इसको हम लोग आगे बढ़ाएंगे थोड़ा सा, तो इसको देखेंगे। तो यहाँ देख रहे होंगे ये रेड कलर से रहेगा, तो ये अब इसके साथ मैच खा गया, अर्थात जो रिसेप्टर प्रोटीन था उसके साथ ये मैच खा गया। ये प्रोटीन, ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे इस, एक तरह से स्पर्म के प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे प्रोटीन था इसके साथ मैच खा गया, लॉक एंड की मॉडल के साथ फिट हो गया। जैसे ही इसके साथ टच में आता है, इस यहाँ से इसका जो आउटर लेयर होती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन ओपन हो जाती है। यहाँ से कुछ जो एक्रोसोम एंजाइम्स रिलीज होता है, जो एक्रोसोम कैप होता है वहाँ से एंजाइम रिलीज होता है। एंजाइम रिलीज होने की वजह से प्लाज्मा मेम्ब्रेन थर्ड प्रोटीन जो होता है लिसिस हो जाता है, ब्रेक डाउन हो जाता है और साथ ही साथ ये ब्रेक डाउन होते होते कहीं ना कहीं जोना पेलुसिडा को भी ब्रेक करता है। जोना पेलुसिडा को ब्रेक करने के साथ ही साथ क्या होता है, ये पहुंच जाता है पूरा पूरा स्ट्रक्चर, ये पहुंच जाएगा बिल्कुल एक तरह से इसके प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे, अर्थात जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस का प्लाज्मा मेम्ब्रेन उसके पास पहुंच जाएगा। अब यहाँ देखते हैं कि जो ये आउटर एक्रोसोमल मेम्ब्रेन था यहाँ पर डीजनरेट हो गया है। ये जो तुरंत यहाँ से डैमेज हुआ, डैमेज होने की वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि यहाँ पर कुछ एक्रोसोम सिक्रीट हुआ, अर्थात कुछ एंजाइम सिक्रीट हुआ, जिसकी वजह से यहाँ पर जो plasma membrane zona pellucida third membrane को डिजनरेट किया, अर्थात लिसिस किया, साथ ही साथ यहाँ पर जोना पेलुसिडा को भी लिसिस कर दिया है। जैसे ही ये लिसिस कर देगा थोड़ा सा और आगे बढ़ जाएगा, तो उसको हम लोग आगे बढ़ाते हैं। अब जो है ये वाला जो इनर एक्रोसोमल मेम्ब्रेन अटैच हो जाएगा इस जोन, जोना पेलुसिडा से, तो अब ये पार्ट तो रिमूव हो गया, खत्म हो गया। इस कंडीशंस में ये पार्ट खत्म हो गया, ये सब खत्म हो गया, बचा सिर्फ ये। और जब स्ट्रक्चर सिर्फ बचेगा कुछ ये सब खत्म हो जाएगा और ये स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से रहेगा। तो कुछ इस तरह से देखेंगे, ये स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से हो जाएगा एक्रोसोम स्पर्म का। तो कहीं ना कहीं कुछ इस रूप में हम लोग देखेंगे कि ये जो आउट तो इस रूप में ये अटैच हो गया। अब जो स्ट्रक्चर्स अटैच है ये इनर एक्रोसोमल मेम्ब्रेन अटैच हुई है। इनर एक्रोसोमल जैसे ही इनर एक्रोसोमल जो मेम्ब्रेन है इस क्रोमोसोम्स का या क्रोमोस एक्रोसोम के पार्ट का, जैसे ही जोना पेलुसिडा से अटैच होती है, अटैच होने के साथ साथ ये तो रिमूव डिजनरेट हो गया है, और होने के साथ साथ क्या होता है यहाँ पर, यहाँ पर देखेंगे हम इसको, अब दूसरे डायग्राम में देख रहे हैं कि अब ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है यहाँ पर है और एक्रोस, इनर एक्रोसोमल मेम्ब्रेन यहाँ अटैच हो गई। साथ ही इसके साथ क्या होता है कि यहाँ पर प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर कुछ प्रोटीन होती है। प्रोटीन हो जैसे ही ये एक तरह से इनर प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहीं ना कहीं जोना पेलुसिडा के लेयर से अटैच हुआ, यहाँ पर जैसे जोना पेलुसिडा में कुछ आयन चैनल, आयन चैनल के आयन के चैनल ओपन हो जाते हैं। तो यहाँ पर चैनल आयन ओपन होते हैं और चैनल आयन ओपन होने की वजह से बाहर से अंदर की तरफ कैल्शियम आयन एंट्री करता है, बाहर से अंदर की तरफ कैल्शियम आयन एंट्री करता है। और साथ ही साथ क्या होता है, स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के थ्रू जो कैल्शियम आयन का प्रोडक्शन होता है। तो देखेंगे बाहर से सोडियम आयन, सॉरी बाहर से जो है जैसे ही ये इनर एक्रोसोमल मेम्ब्रेन जैसे ही जोना पेलुसिडा अटैच होता है तो उसके अटैचमेंट होने के साथ ही साथ यहाँ पर कुछ जोना पेलुसिडा से क्या होते हैं, चैन आयन चैनल ओपन हो जाते हैं, जो पोर होते हैं ओपन हो जाते हैं। बाहर से उस कंडीशन में बाहर से अंदर की तरफ सोडियम आयन एंट्री करते हैं। साथ ही साथ सोडियम आयन एंट्री होने के साथ ही साथ क्या होता है, यहाँ पर स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से रेटिकुलम से क्या होता है, कैल्शियम आयन सिक्रीट होता है। तो देखेंगे अंदर की तरफ पॉजिटिव चार्ज का फॉर्मेशन होने लगता है। तो पॉजिटिव चार्ज का फॉर्मेशन होने के साथ साथ अब ये अंदर की तरफ पॉजिटिव चार्ज होंगे, अर्थात एनायन हो गए। यहाँ बाहर की तरफ देखेंगे एक तरह से माइनस चार्ज हो जाएगा, बाहर की तरफ इसके जोना पेलुसिडा के ऊपर क्या हो जाएगा, एक निगेटिव चार्ज बन जाएगा। निगेटिव चार्ज को हम लोग क्या बोलते हैं, fast blockage of polyspermy. Negative charge अर्थात जोना पेलुसिडा के बाहर इन सरफेस पर due to presence of due to presence of positive charge inside the nucleus that is called fast blockage of polyspermy. तो इसको क्या कहते हैं कि ये जो प्रक्रिया होती है फास्ट बहुत होती है। मीन्स जैसे ही ये sperm जोना पेलुसिडा के uh, जो मेम्ब्रेन से टच करता है, एक मिनट के अंदर, एक मिनट के भी, एक मिनट भी समय, एक सॉरी, एक सेकंड भी समय नहीं लगता है, एक सेकंड से कम समय में तुरंत यहाँ पर, तुरंत यहाँ पर अंदर केटायन, अंदर पॉजिटिव चार्ज, बाहर निगेटिव चार्ज, जिसकी वजह से एक बैरियर का काम करता है, ब्लॉक कर देता है, जिससे कि ये जो sperm अब टच हो गया है कोई दूसरा sperm एंट्री न कर पाए। तो दूसरे sperm को एंट्री करने से के लिए, रोकने से लिए, इसलिए फास्ट ब्लॉकेज ऑफ पॉलीस्पर्मी। पॉलीस्पर्मी का मतलब एक स्पर्म तो एंट्री करेगा, उसके अलावा कोई अदर स्पर्म एंट्री ना करे, उसको रोकने के लिए यहाँ फास्ट ब्लॉकेज ऑफ पॉलीस्पर्मी के लिए एक तरह से निगेटिव आयन फॉर्मेशन हो जाता है। साथ ही साथ क्या होता है इसके साथ यहाँ पर देखते हैं कुछ कार्टिकल ग्रेन्यूल्स होते हैं इसी न्यूक्लियस के अंदर, अर्थात ovum के अंदर कुछ कार्टिकल ग्रेन्यूल्स होते हैं। कार्टिकल ग्रेन्यूल्स जो होते हैं ये जैसे ही ये यहाँ पर निगेटिव चार्ज बनता है, इस तरह से प्रक्रिया होती है, ये धीरे धीरे ये ओपन हो जाते हैं, यहाँ पर ओपन हो जाते हैं। और देखते हैं ओपन होने के बाद जो कार्टिकल ग्रेन्यूल्स होते हैं उसमें जो स्ट्रक्चर्स होते हैं, एंजाइम्स होते हैं, that is lysosome like enzymes होते हैं। लाइसोसोम का काम क्या होता है? लिसिस करना, अर्थात डीजनरेट करना, अर्थात रिमूव करना। तो जैसे ही ये ओपन होते हैं, देखेंगे यहाँ पर ये ओपन हो गए और ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ मिल जाते हैं, कांटेक्ट में आते हैं। और कांटेक्ट में आने के बाद जो होता है इनसे एक सिक्रीशंस जनरेट होता है, सिक्रीशंस निकलता है, जो सिक्रीशन बाहर की तरफ आता है, ये सिक्रीशन सबसे आप बाहर की तरफ आएगा और यहाँ पर एक दूसरा बैरियर बन जाता है जिसको बोलते हैं स्लो ब्लॉकेज। यहाँ पर जो था फास्ट ब्लॉकेज था, जो कि नेगेटिव आयन इसके जोना पेलुसिडा के बाहर सरफेस में बन गया था due to presence of positive ion inside the nucleus, जबकि यहाँ पर कार्टिकल सेल्स के जो सिक्रीशंस होते हैं उसके जो सिक्रीशंस बाहर की तरफ आ जाते हैं, जिसकी वजह से स्लो ब्लॉकेज का फॉर्मेशन होता है। तो स्लो ब्लॉकेज का फॉर्मेशन हो जाने के बाद दूसरा स्पर्म इसमें एंट्री नहीं कर पाता है। अब क्या होता है कि जब यहाँ पर ये धीरे-धीरे ये ब्रेक डाउन होगा और यहाँ पर एंट्री कर जाएगा और ये इसको लिसिस करेगा और यहाँ पर स्पर्म का न्यूक्लियस एंट्री कर गया। जैसे ही स्पर्म का न्यूक्लियस एंट्री कर जाएगा एक तरह से न्यूक्लियस ovum के न्यूक्लियस में, अब यहाँ पर इसको हम इस डायग्राम देखेंगे कि जो एक तरह से ovum का न्यूक्लियस था, अब यहाँ पर उसका ये किस फेज में होता है, ध्यान रखना चाहिए आप लोग को कि ये एक तरह से म्योट, मियोसिस सेकेंड के मेटाफेज में रहता है, म्योटिक सेकेंड के मेटाफेज में रहता है। मेटाफेज में होने के बाद यहाँ पर देखेंगे इसका जो न्यूक्लियस होता है वो न्यूक्लियस अब बाइफर्केट होंगे, यहाँ पर दोनों दोनों न्यूक्लियस सेपरेट हो जाएंगे। तो दो न्यूक्लियस जो होते हैं एक पोलर बॉडी का बनाएंगे जो कि सेकेंड पोलर बॉडी का फॉर्मेशन होगा, और जो दूसरा जो होता है न्यूक्लियस होता है, दूसरा न्यूक्लियस जो होता है वो क्या करता है कि इस जो स्पर्म का जो न्यूक्लियस है उसके साथ मिल जाएगा और जाइगोट का फॉर्मेशन करेगा। जाइगोट का फॉर्मेशन होने के बाद जो जाइगोट हम लोग कर रहे थे यहाँ बन रहा था, तो ये स्टेज में जाइगोट का फॉर्मेशन होगा। जाइगोट के फॉर्मेशन के बाद फर्दर वो उसका डिविजन्स होगा, क्लीवेज होगा और डेवलपमेंट होगा और एक तरह से एम्ब्रियो और फीटस में डेवलप होगा। तो इस तरह से पूरी पूरी घटना हुई। इसको हम लोग एक बार समराइज कर लेते हैं कि देखेंगे यहाँ पर स्पर्म एंट्री किया है, स्पर्म एंट्री किया है इस तरह से, यहाँ पर ovum एंट्री किया है, ovum एंट्री करने के बाद यहाँ पर fertilization हो गया। फिर हम लोगों ने बात किया था कि यहाँ पर जो है sperm क्या होता है, sperm का जो एक तरह से आउटर, एक तरह से प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होती है उसके इनर साइड में क्या होता है देखते हैं। इनर साइड में हम लोग देखते हैं एक्रोसोम होती है, एक्रोसोमल मेम्ब्रेन होती है, एक्रोसोमल का आउटर एक्रोसोमल मेम्ब्रेन और इनर एक्रोसोमल मेम्ब्रेन। और यहाँ न्यूक्लियस होता है, ये मिडिल पीस है जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया होती है, टेल होती है जो कि इसके मूवमेंट में हेल्प कराती है। इसका साथ ही साथ क्या होता है, इसका कैपेसिटेशन होता है। कैपेसिटेशन में होता क्या है कि जो कोलेस्ट्रॉल पार्टिकल्स होते हैं ये रिमूव हो जाते हैं, लेकिन पार्टिसिपेशन होता सॉरी कैपेसिटेशन होता है वो होता कहाँ है, ये एक तरह से फैलोपियन ट्यूब में एंट्री होने के बाद होता है, क्योंकि जो कोलेस्ट्रॉल पार्टिकल्स होते हैं इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर वो कहीं ना कहीं इसको प्रोटेक्ट करते हैं पूरा पूरा प्लाज्मा मेम्ब्रेन को यहाँ से लेकर यहाँ तक एंट्री कराने में। जैसे ही फैलोपियन ट्यूब में एंट्री करते हैं तो ये इसका जो कोलेस्ट्रॉल पार्टिकल होता है जो इसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन को प्रोटेक्ट कर रहा था ये धीरे धीरे रिमूव हो जाएगा। रिमूव होने के बाद इस पर कुछ प्रोटीन पार्टिकल एक्सपोज हो जाएंगे जो रिसेप्टर का काम करेंगे, जिसकी वजह से जोना पेलुसिडा उसको अटैच कर लेगा। तो यहाँ पर देखेंगे प्रोटीन पार्टिकल एक्सपोज हो गया जिसको हम लोग रिसेप्टर का काम करता है, और ये एक तरह से इसको कहते हैं हाईली एक्टिव sperm हो गया, हाईली हाइपर एक्टिव sperm हो गया। अब ये हाइपर एक्टिव sperm यहाँ पर आया और यहाँ पर क्या करता है कि यहाँ एक्रोसोम जो होता है यहाँ पर एक तरह से प्रोटियोलाइटिक एंजाइम सिक्रेट करता है जो कि हाइलुरोनिक एसिड के जो बॉन्ड होता है ब्रेक करता है, जिसकी वजह से ये बैरियर खत्म हो जाता है। बैरियर खत्म होने के बाद ये जैसे ही तुरंत ही जोना पेलुसिडा की जो लाइनिंग होती है, बैरियर होता है, उसको ब्रेक डाउन करता है। उसको ब्रेक डाउन करने के बाद ब्रेक डाउन करने के बाद जैसे ही एक तरह से ये टच में आता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के, न्यूक्लियस के प्लाज्मा मेम्ब्रेन के टच में आएगा, तो यहाँ पर देखेंगे कि जैसे टच में आएगा तो यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर तुरंत ही आयन चैनल ओपन हो जाते हैं। आयन चैनल ओपन होने की वजह से सोडियम आयन इसमें प्लस आयन एंट्री करता है। साथ ही साथ स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से जो है कैल्शियम आयन प्रोड्यूस होते हैं। सोडियम आयन प्लस कैल्शियम अर्थात यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज की ज़्यादा संख्या हो गई तो इस बाहर में क्या हो जाएगा, नेगेटिव आयन बन जाएगा। इस पूरे इस एक तरह से ब्लॉकेज का काम करता है, अर्थात बैरियर का काम करता है। इसको बोलते हैं फास्ट ब्लॉकेज ऑफ पॉलीस्पर्मी। साथ ही साथ क्या होता है, इस पूरे न्यूक्लियस के अंदर कुछ कॉर्टिकल ग्रैनुल्स होते हैं। कॉर्टिकल ग्रैनुल्स में लाइसोसोम टाइप के लिक्विड होते हैं जो कि तुरंत ही इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन से अटैच हो जाएंगे। प्लाज्मा मेम्ब्रेन से अटैच होने के बाद इसका जो जो पोर्ड जो सिक्रीशंस होगा वो बाहर की तरफ चला जाएगा और कहीं ना कहीं एक सेकेंड जो है एक तरह से बैरियर का काम करेंगे, बनाएंगे, जैसे का slow blockage of slow blockage करेंगे, जिस जो कि पॉलीस्पर्मी को चेक करेगा। फिर यहाँ पर देखेंगे जैसे ही ये यहाँ पर inner inner plasma inner acrosomal membrane यहाँ अटैच हुआ था कहीं ना कहीं प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ ovum से, ये जो है फिर उसके बाद डिजॉल्व करेगा इसको, और यहाँ पर क्या होगा इसको फिर यहाँ पर जो है न्यूक्लियस ऑफ ovum, ovum का न्यूक्लियस जो होता है वो होता है मियोसिस सेकंड के मेटाफेज में रहता है। ये अब ये इसका सेकंड जो मियोसिस कंप्लीट होगा तो कंप्लीट होने के लिए जो क्रोमोसोम्स के जो जो एक तरह से यहाँ पर हाफ क्रोमोसोम होंगे, सेकंड पोलर बॉडी बनाएंगे, और हाफ क्रोमोसोम्स होंगे जो कि जो एक तरह से फर्टिलाइज हो जाएंगे sperm के क्रोमोसोम्स के साथ और कहीं ना कहीं जायगोट बनाएंगे। जायगोट बनने के बाद इसका फर्दर डेवलपमेंट एम्ब्रियो और फीटस का फॉर्मेशन होता है। तो कुछ इस तरह से हम लोगों ने fertilization की प्रक्रिया देखी। धन्यवाद।